हेलो, डिस्क्लेमर पढ़ें और फॉलो करें। ओके, नेक्स्ट टॉपिक है सुपर एलिवेशन। सुपर एलिवेशन पहले हम इसका डायग्राम देख लेते हैं। पहले डायग्राम से आप देखिए, जैसे कि ये रेल का जो कर्व जो आता है, मोड़ जब आता है जब भी रेल में, तो क्या हम करते हैं कि जो अंदर वाला जो सिरा है उसको हम नीचे रखते हैं, ऊपर वाले सिरे को थोड़ा सा ऊपर रखते हैं। इससे क्या होता है कि ऊपरी और बाहरी और अंदर वाली जो रेल है उसमें ई डिफरेंस आ जाता है ऊंचाई में। इसको हमने सुपर एलिवेशन बोला है। सुपर एलिवेशन इसलिए देते हैं क्योंकि अपकेंद्रीय बल लगता है मोड़ पे, और अपकेंद्रीय बल लगता है तो हमें बाहरी वाला जो चका है, बाहरी वाला जो रेल है उसको हमें उठाना पड़ता है। नहीं तो क्या होगा कि रेल जो है रेल पथ से बाहर चली जाएगी। ठीक है, इसकी हम थ्योरी देखते हैं। In order to resist the outward acting centrifugal force on the curved section of the railway track, it is customary to raise the outer rail of the track above the inner rail. इसका मतलब ये है कि जब भी कर्व आता है तो गाड़ी पे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगता है, तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को रोकने के लिए और आ, हम नहीं चाहते कि जो ट्रेन है वो ट्रैक से बाहर चली जाए, तो इसलिए हम क्या करते हैं कि बाहरी रेल है उसको अंदर वाली जो रेल है उससे कुछ हाइट से ऊपर उठा के हम रखते हैं। फिर लिखा है the transverse slope expressed as the ratio of the height of the outer rail with respect to the horizontal width along the curve is known as the super elevation. तो एक रेशियो बनता है, रेशियो क्या रहता है कि कितनी हाइट से आउटर रेल को उठाया गया है और हॉरिजॉन्टल विड्थ कर्व में कितनी है, इस रेशियो को हम कहते हैं super elevation. For every combination of the radius of curvature the railway design speed there is a particular rate of the super elevation and that exactly balances the centrifugal force. तो सुपर एलिवेशन जो है हर कर्व के लिए अलग अलग रहता है डिपेंडिंग अपॉन द स्पीड और depending upon the radius of curve. तो <clears throat> इसको कैलकुलेट किया जाता है हर बार।
आगे हम देखते हैं objective of the super elevation can be listed. Super elevation क्यों दिया जाता है उसके कुछ पॉइंट्स लिखे हैं। पहला, to ensure the safety of the movement of moving train by counteracting the centrifugal force. पहला पॉइंट ये बोल रहा है कि जो ट्रेन चल रही है कर्व पर उसकी सेफ्टी के लिए हम ये करते हैं ताकि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स से जो ट्रेन है वो ट्रैक से बाहर ना चली जाए। दूसरा पॉइंट है to maintain stability of the track by ensuring equal distribution of the wheel load on the rails. इससे क्या हो रहता है कि दोनों रेल्स पे इक्वल लोड आता है। अ, फिर आगे लिखा है the above listed object leads to the advantage, मतलब ये दोनों जो ऊपर पॉइंट्स दिए हैं उनके कारण क्या-क्या, अ, एडवांटेज मिलते हैं, क्या-क्या फ़ायदे मिलते हैं। पहला, the running of the train at the high speed on the curve, मतलब कि ट्रेन को हाई स्पीड पे कर्व पर भी हम दौड़ा सकते हैं। दूसरा, reduction of the wear of the rail and the creep on the curve track, मतलब कि कर्व ट्रैक पर, कर्व पर रेल के ट्रैक पे क्रीप भी नहीं होती और रेल में वियर भी नहीं होता, घर्षण नहीं होता। अगला point, the reduction in the wear of the rail stock equipment and maintenance cost. अगला पॉइंट ये है कि जो रोलिंग स्टॉक है, रोलिंग स्टॉक का मतलब जो बोगी है, इंजन है, उसमें वियर एंड टीयर कम रहता है और इक्विपमेंट, अ, कम लगते हैं और मेंटेनेंस कॉस्ट भी कम लगती है। ठीक है, सुपर एलिवेशन का ये फॉर्मूला है E equal to G into V square upon one twenty seven R. यहाँ पे हम देखते हैं कि जी है गेज ऑफ ट्रैक, आर है रेडियस ऑफ कर्व, we है speed of vehicle in kilometre per hour. फिर अलग-अलग गेज के लिए सुपर एलिवेशन किस तरह से देना है, ये इसकी इक्वेशन दी है ब्रॉड गेज, मीटर गेज और नैरो गेज में। और फिर लिखा है the maximum value of the super elevation in India is usually assumed to be equal of one tenth of the gauge of the track. तो इंडिया में जो सुपर एलिवेशन की मैक्सिमम वैल्यू है वो गेज के वन टेंथ ली जाती है। उस तरह से ब्रॉड गेज के लिए मैक्सिमम सुपर एलिवेशन हो जाएगा sixteen point seven six centimetre, metre gauge के लिए टेन सेंटीमीटर और नैरो गेज के लिए seven point six two centimetre. चलिए, thank you.